अयोध्या को अंतिराश्ट्री अधार्मिक परेटन नगरी के तौर पर स्मार्ट बनाने के लिए तेजी से काम किये जा रहे हैं 22 जन्वरी को प्राणप्रतिष्ठा समारों में देश से लेकर विदेश के कई वी वी आईपी महमान अयोध्या पहुचेंगे ऐसेमी वी वी आईपी परेटनों के लिए भी सरकार अलग से विवस्ताइं कर रही है अयोध्या को जीरो कारबन युक्त बनाने के साथ साथ वी वी आईपी परेटकों की सुखतियात्रा के लिए electronic कारें चलाई जा रही हैं अयोध्या को 12 इलेक्ट्रिक कार उपलब्ध करा दी गई है। इन वहनों के इस्तमाल से अयोध्या में पॉल्यूटिशन नहीं होगा और अयोध्या वासी खुली हवा में साञ्स ले सकेंगे। इस कार में सवार लोगों का क्या कहना है सुनिये। गाली बहुत अच्छी है और काफी जगह भी है काफी कंफोर्ट है और सीट भी मतलब काफी अच्छी सीट है अब इधन जो हम लोगों पे डीजल पेट्रोल की मांग बढ़ती थी उसका हम लोगों के उपर असर कम पड़ेगा इलेक्टिक विकील आ गई है इसका मतलब हाँ ये पॉलिशन तो बहुत ही कम होगा आयोद्या में हमें लगता है कि आने वाले समय में वहां पे लेक्टिक अप्ट्रोल इंजन के गारियां जो है बंद हो जाएंगी ये इलेक्टिक ही चलेजिसे की पॉलिशन कम होगा आयोद्या तेजी से डबलब हो रहा है कैसा लग कुछ दुनों बाद अयोद्या में कई और एलेक्टिक कारें परेटिकों के लिए आ रही है जिनको पुआ योध्या के खास थानों पर परेटन दर्शन के लिए लगाय जाएगा. साथ ही आने वाले दिनों में इनलेक्ट्रिक कारों को मुबाइल एप से भी जोड़ा जाएगा. जिसे परेटक अपने मुबाइल से इनलेक्ट्रिक कारों को बुग कर सकेंगे.